So welcome back to Gaming Era. तो क्या हाल है आप सब लोगों की, उम्मीद करता हूँ सब कुछ बढ़िया ही होगा। सो हम वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं यहाँ पर एल्विश और Maxtern वाले मैटर के बारे में बात करके। वेल यहाँ पर एल्विश और Maxtern वाले मैटर एंड होता हुआ देखने को मिला एंड यहाँ पर ऑन स्क्रीन एक पिक्चर भी आप देख पा रहे होगे जहाँ पर एल्विश और Maxtern एक साथ हमें देखने को मिल जाएंगे एंड इन दोनों ही क्रिएटर्स ने यहाँ पर इस फोटो को पब्लिकली अपलोड करा विद अ कैप्शन की सिस्टम फाड़ देंगे। एंड सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि यहाँ पर Maxtern के घर के बाहर हमें काफी भारी मात्रा में क्राउड भी देखने को मिल जाती है जो कि सिस्टम सिस्टम चिल्लाने लगते हैं एंड वो क्लिप भी ऑन स्क्रीन आप देख ही पा रहे होगे। बाकी इसी मैटर के रिगार्डिंग दो चीज के बारे में हम बात करने वाले हैं। फर्स्टली पांच लाख चालीस हजार लाइव व्यूअर्स हमें देखने को मिल गए इस मैटर को सॉल्व होते हुए, वो भी मात्र दो मिनट के Instagram लाइव पे, यानी कि उस दो मिनट में 5.4 लाख पीपल हमें यहाँ पर देखने को मिले Instagram लाइव पर। तो आप इमेजिन कर सकते हो कि यार ये कंट्रोवर्सी कितनी बड़ी थी एंड कितने लोग इसको सॉर्ट होता हुआ देखना चाह रहे थे। वहीं इसी मैटर के रिगार्डिंग एक फनी चीज हमें देखने को मिल जाती है कि एक कंट्रोवर्सी ने साला पूरी 800 करोड़ की शादी का हाइप खत्म कर दिया। एंड वेल यार आप ऑन स्क्रीन वो पोस्ट भी देख सकते हो। बाकी खैर वीडियो में आगे बढ़े तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं Ocean के बारे में। सो रिसेंटली Ocean लाइव होते हैं यूट्यूब पर, जहां पर वो काफी सारे स्ट्रेट फैक्ट्स कहते हुए नजर आ जाते हैं। जहां पर फर्स्टली वो यहाँ पर बात करते हैं कि टीम IQOO Soul को किस चीज पर सबसे ज्यादा फोकस करना चाहिए एंड वो क्या चीज है एक टूर्नामेंट के अंदर जिसपे उनको सबसे ज्यादा फोकस रखना है। एंड वेल ये उनके ओपिनियन है after SCS winner announced. And well WSB Gaming ने अपने नाम कर लिया इस टूर्नामेंट को। एंड सेकंड पर हमें यहाँ पर IQOO Soul देखने को मिल गई। ऑल्दो IQOO Soul यार बाकी के दिनों में काफी डोमिनेट कर रही थी, WSB की तरफ से काफी कमाल का परफॉर्मेंस हमें यहाँ पर देखने को मिला एंड इस टूर्नामेंट को उन्होंने अपने नाम किया।
सोल को पता है एक चीज पे काम करना पड़ेगा, that is और चिकन डिनर्स लेने पे। Like this is what I feel, chicken dinners ज्यादा लेने हैं तो उसके ऊपर उनको काम जरूर करना पड़ेगा। Team Soul I have seen like they are good, they are aggressive, but aggression में you need to understand, right? Aggression एक हद तक अच्छा है, it's not they are not way over aggressive, but sometimes they become slightly over aggressive that either can cost them the fight or can give them the fight. It's a gamble. It's a gamble, right? आप या तो बहुत ज्यादा एग्रेसिव हो तो ठीक है, हर कोई आपसे डरेगा, ये वो वो ये, बट अगर आप एग्रेसिव नहीं हो या कुछ भी तो it becomes a gamble as well. So यही चीज है विच आई बिलीव uh, उनको देखनी है, समझनी है। If they can do it then yeah, that it, it will be a good team. It is a good team. I mean, no doubt it is a very good team, but I hope you guys understand.
बाकी Ocean के बारे में यहाँ पर बात करें तो Ocean यहाँ पर अपना ऑनेस्ट ओपिनियन देते हुए नजर आ जाते हैं Jonathan के ऊपर। एंड क्योंकि Jonathan और Ocean काफी अच्छे दोस्त हैं तो Ocean यहाँ पर Jonathan के बारे में बात कर सकते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है Ocean यहाँ पर बिना झिझके यहाँ पर बात कर सकते हैं Jonathan के बारे में।
Jonathan, sorry to burst your bubble to all the Jonathan fans. I believe at this moment, at this stage, right now, Jonathan is not the best player. Might sound harsh, might sound bad, might sound ऐसा लगेगा कि भाई हेटर हो गया है, ये है वो है, तुझे तो व्यूज जॉनथन से आते हैं। व्यूज की बात नहीं है भाई, मेरा दोस्त है जॉनथन, इसलिए मैं कह सकता हूं ये चीज। Right now with the form he is not the best player. Yes, he has been best player. Yes, he has a crown to redeem again. I know. Yes, he has a crown to redeem again. But that crown, he has to redeem it. It's time to redeem that crown, but he is not the best player anymore.
Also Ocean यहाँ पर कुछ टीओस को Exposed करते हुए नजर आ जाते हैं कि कुछ टीओस कैसी कैसी बातें बोलते हैं कास्टर्स को।
अरे टीओस, बाकी जो एक्चुअली अच्छे कास्टर्स हैं ना, वो ये चीज तुम्हें बताएंगे भी, और उनसे पूछना कभी। बहुत सारे टीओ, टीओ होता है टूर्नामेंट ऑर्गेनाइजर्स, राइट? बहुत सारे टीओस तो ये भी बोलते हैं भाई जब सोल खेले, जब GodLike खेले, जब ये टीम खेले, जब वो टीम खेले तो हाइप करना। भाई बिना बात की क्यों हाइप करें? मतलब बिना बात की हाइप करना कि भाई ये टीम सोल रोटेट कर रही है, ये टीम GodLike जा रही है पैदल, क्यों हाइप करना? This is wrong.
बाकी Ocean यहाँ पर एक पर्सनल इंट के बारे में भी बात करते हुए नजर आ जाते हैं कि कभी-कभी उनको लगता है कि टीम GodLike के प्लेयर्स जानबूझ के अपना एग्रेशन कम कर देते हैं ताकि जॉनथन का एग्रेशन निखर करके आए।
I don't know if I am the right person to say this or not, but, uh, मैंने पता नहीं क्यों मुझे लगा, I don't know if I am actually the right person to say this or not, just my thought. मुझे ये लगा है कभी-कभी उनकी फाइट्स देखने में मुझे ये लगा है कि कुछ-कुछ मौकों पर प्लेयर्स, जो बाकी प्लेयर्स हैं, अपना एग्रेशन GodLike के अपना एग्रेशन इसलिए थोड़ा सा कम कर देते हैं ताकि जॉनथन का एग्रेशन ज्यादा लगे, लेकिन कभी-कभी उस रीजन से टीम सफर करती है। शायद ये मेरा ही थॉट है, correct me if I am wrong, maybe I am wrong, sorry already if I am wrong to all the fans, but ये मेरा, मुझे लगा कभी-कभी, कभी-कभी, हमेशा नहीं कह रहा हूं, अगेन कभी-कभी, I don't want any controversy और एनीथिंग अराउंड दिस, ठीक है, मेरा अच्छा दोस्त है वो।
And well this is his personal thought. And यहीं पर वो एक कंट्रोवर्शियल ओपिनियन के बारे में बात करते हैं कि जॉनथन और जीगॉड से क्या आउट ऑफ इंडिया प्लेयर्स डरते हैं या फिर नहीं डरते हैं।
जॉनथन, जीगॉड अकेले ऐसे दो प्लेयर्स हैं जिनका नाम सुन के चाइनीज प्लेयर्स की फटती है। वो
I don't believe in this, honestly, I don't believe in this thing.
अकेले ऐसे प्लेयर्स है जो अब तक इंटरनेशनल स्टेज पे जाके आए हैं। जॉनथन अकेला ऐसा two, like two finger thumb वाला प्लेयर है जिसको देख के लोग बोलते हैं कि भाई इतना अच्छा कंट्रोल, इतना अच्छा गेम प्ले आप सिर्फ दो उंगलियों से कैसे कर सकते हो।
I don't believe in this. Honestly, honestly, I don't believe in this. Uh, why I'm telling you I don't believe in this? Because, uh, what has happened does not dictate what is happening and what is gonna happen. ठीक है?
What has happened will never dictate what is, and this पहले एक डिस्क्लेमर दे दूं, this is not for like me demeaning a team or anything, right? This is me talking about what our casters are talking, that is all. पहले ही ये डिस्क्लेमर दे दूं, पहले ही ये डिस्क्लेमर दे दूं, this is not me demeaning any team or anything, this is how I see our casters nowadays. Yes, पहले भी भाई हमने भी देखा कि बहुत सारे लोग हैं जो कि मतलब यू नो कि सोल का नाम लो, गॉड, हाँ, हमने खुद किया है भाई, सोल का नाम लो, गॉड लाइक का नाम लो, पता है ऑडियंस को वॉचिंग आएगी, व्यूज आएगी, ठीक है, मानता हूं, but in all the lights, in all the limelights and all, we need to understand where we are in reality. भाई हम लोग पीएमजीसी में नहीं किए थे अच्छा, right? We were not good in PMGC, we were like amongst the worst teams in PMGC. क्यों? क्योंकि हमसे गेम दूर रहा। इस चीज को हम कितनी बार बनाएंगे, हमसे गेम दूर रहा, हमसे ये दूर रहा, हमसे वो दूर रहा, इस चीज को हम कितनी बार बोलेंगे? ऐसा नहीं है। अब ये चीज समझनी पड़ेगी लोगों को। And this is not to demean any team or something, this is what I am saying कि कभी-कभी ना बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जिनमें से हम कास्टर्स भी, बहुत सारे कास्टर्स लॉजिक ही हटा देते हैं।
बाकी खैर वीडियो में आगे बढ़े तो यहाँ पर ट्राइडेंट गेमिंग की तरफ से हमें उनकी स्क्रिम्स देखने को मिल जाएगी, ट्राइडेंट ई स्पोर्ट्स स्क्रिम्स, जिसका ऑफिशियल पोस्टर आप ऑन स्क्रीन देख सकते हो। ये एग्जीक्यूट होते हुए भी कुछ टाइम में हमें नजर आएगी। सो वेल ये एक मच नीडेड स्टेप था कम्युनिटी के लिए। एंड वेल ये देख करके लिटरली विलेजर ई स्पोर्ट्स वाली वाइब याद आ गई। बाकी खैर काफी जने ये कह रहे थे कि डब्ल्यूएसबी गेमिंग के डिवाइस चेक होने चाहिए। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि हैंड कैम, डिवाइस चेक सारी चीजें मैनेजमेंट के पास है। एंड शिवानंदी भाई इस चीज पर ऑफिशियली रिप्लाई भी करते हैं, verified everything from day one, we have all the necessary footage and WSB Gaming is a legit team and उन्होंने यहाँ पर अपने आप को साबित भी किया है। सो वेल इस पर्टिकुलर वीडियो में सिर्फ इतना ही, मैं भी चलता हूं, मिलता हूं आपसे वीडियो में, साइनिंग ऑफ।
चल रही है क्या ओशन भाई जोनाथन से? भाई जलेगी नहीं, मैं डिसअपॉइंटेड हूं as a fan and I am pretty sure बहुत सारे फैंस भी डिसअपॉइंटेड हैं। I am a fan first of Jonathan, of GodLike, right? इसमें जलने की बात नहीं होती, इसमें बात आती है उस इंसान की जो लाखों लोगों को इंस्पायर करता है टू प्ले गेम्स बेटर। वो अगर अच्छा नहीं कर पा रहा है तो कुछ तो चेंज करना पड़ेगा ना। I think it's an eye opener that they needed and I I hope they have gotten that eye opener. I hope so. Again, I don't need any controversy, but I hope so that they get, uh, they, they have this eye opener.